सो दोस्तों, प्रश्न है कि समांतर चतुर्भुज ABCD की भुजा बढ़ाई गई भुजा। अब देखिए क्वेश्चन यह है, चित्र बनाते जाएंगे तब अच्छे से समझ में आएगा। पहले तो ये समांतर चतुर्भुज कह रहे हैं, तो हम ऐसे एक समान, थोड़ा सा गंदा बन गया, पर आप समांतर चतुर्भुज मान लें इसे ABCD, ठीक है, इतना समझ गए। की बढ़ाई गई भुजा, भुजा को बढ़ा दिया, कौन भुजा, AD, AD को बढ़ा दिया। देखिए AD जो बाद में आता है उधर की ओर बढ़ाया जाता है, डी की ओर बढ़ा दिया गया, ठीक है, यहाँ पे डी है, डी की ओर बढ़ा दिया गया। पर स्थित ई एक बिंदु है, इस पर एक बिंदु स्थित है, यहीं पे रख लेते हैं, ई एक बिंदु इस पर स्थित है, तथा BE, बी से ई को मिला देते हैं, मिल गया। BE भुजा CD, CD मतलब ये CD को F पर, को F पर, यहाँ पे F पर प्रतिच्छेदित करती है, हो गया। और ये दोनों समरूप है, ऐसा सिद्ध करना है, हो गया। तो भैया हम यहाँ पे पहले लिख लेते हैं दिया है, कुछ चीज़ें हमें दी गई हैं वो हमें लिखना ज़रूरी है। तो ज़रूरत में हमें क्या कहा है कि, कि ABCD क्या ऐसा चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज है। सॉरी, चतुर्भुज की स्पेलिंग गलत हो गई, उड़नकुरा इधर होता है, चतुर्भुज है, ठीक। ये हो गई बात। अब कौन कहाँ पे काटता है, कौन किसकी भुजा बढ़ाई गई है, इसको ज़्यादा लिखने की ज़रूरत तो है नहीं, मुझे नहीं लगता है कि इतना ज़्यादा लिखने का मेरा मन है। अब सिद्ध जो करना है वो मैं लिख लेता हूँ, ठीक, यहाँ पे लिख लेता हूँ सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है कि ये दोनों त्रिभुज समरूप हैं। त्रिभुज ABE समरूप है त्रिभुज CFB के। अब इन दोनों को खोज लेते हैं। ABE कहाँ है, ABE ये बड़ा वाला त्रिभुज, ठीक, और CFB, CFB ये छोटा वाला त्रिभुज, यानी ये त्रिभुज और ये पूरा मिला के बड़ा सा त्रिभुज जो है, इन दोनों को समरूप सिद्ध करना है। समरूप सिद्ध करने के लिए हमें बस इतना सा करना होगा कि दो कोण बराबर कर लेते हैं, बस हो गया समरूप सिद्ध, ठीक। इन दोनों त्रिभुजों में अगर देखें, एक बड़े वाले त्रिभुज और छोटे वाले त्रिभुज में ये वाला कोण इसके बराबर होगा, पक्का बराबर होगा। क्यों बराबर होगा? क्योंकि भैया समांतर चतुर्भुज के जो सम्मुख कोण होते हैं वो बराबर होते ही होते हैं, ठीक। तो हम यहाँ पे शुरू करेंगे हल करना। लिखेंगे त्रिभुज ABE तथा त्रिभुज CFB में सबसे पहले तो यहाँ पे ये जो कोण है इसका नाम है EAB, कोण EAB बराबर होगा इस वाले कोण के जिसका नाम होगा BCF, कोण BCF ये समांतर चतुर्भुज, चतुर्भुज का सम्मुख कोण है, सम्मुख कोण, सम्मुख कोण हमेशा बराबर होते हैं भाई, समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर होता है, एकदम पक्की बात है, एकदम लिख के रखी हुई बात है, ठीक। अब देखो ये देखा है समांतर है, पक्की बात है, ये तिर्यक रेखा है, पक्की बात है, ये क्या कहलाएगा? अंतः एकांतर कोण। क्या कहलाएगा? अंतः एकांतर कोण। अंतः एकांतर कोण क्या होते हैं? आपस में बराबर होते हैं। तो इन दोनों कोणों का नाम ए बी डी ई, कोण ए BE बराबर है सी एफ बी के, कोण सी एफ बी के, ठीक। ये कौन से क्या है? ये एकांतर कोण है, एकांतर कोण है, ठीक। यहाँ पे आपको क्या नहीं समझ में आ सकता है? इन कोणों का नाम लिखना नहीं समझ में आ सकता है, और ये धीरे-धीरे प्रैक्टिस करने से आपको समझ में आ जाएगा। चैप-, चैप्टर को आपको पूरा हल करना पड़ेगा, मतलब समझना पड़ेगा। मेरे वीडियोस देखिए, आपको कैसे नाम इनका लिखना है, कैसे सही है कैसे गलत है, वो सारी चीज़ें आप समझ पाएंगे, ठीक है। तो त्रिभुज नाम से एक पूरा हमने चैप्टर बना रखा है, समरूप सिद्ध करने वाला, मतलब एक प्लेलिस्ट बना रखी है, पूरा चैप्टर हल करवाया, आप जाके उन्हें देखें, सीखें, समझें। आपको मेहनत करनी होती है इन चीज़ों को सीखने के लिए, तो थोड़ा मेहनत कीजिए। दो कोण बराबर हो गए, बस हम लिख देंगे ए ए समरूपता से, समरूपता से ये दोनों त्रिभुज समरूप हो गए, त्रिभुज ए BE समरूप त्रिभुज सी एफ बी। बस इतना सा सिद्ध करना था हमें, इति सिद्धम, ठीक। और ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। ओके, समझ में आ गया होगा।